हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राम जी और आपका इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर मेगा हिंदी ये आ, मैंने चेंज किया है ये domain. पहले ये ramjitechnical dot com पर था, लेकिन मैंने इसको न्यू domain लेकर जो है मेगा हिंदी डॉट कॉम कर दिया है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों वो थोड़ा लंबा हो जा रहा था नाम, तो मैंने इसको शॉर्ट में कर दिया है और ये काफ़ी इजी है पढ़ने के लिए। तो दोस्तों इस video में हम लोग क्या सीखने वाले हैं, इस video में हम सीखने वाले, बात करने वाले हैं ब्लॉगिंग कैसे करें, आखिर ब्लॉगिंग किया कैसे जाता है। काफ़ी सारे लोगों को पता भी नहीं है कि ब्लॉगिंग होता क्या है या फिर ब्लॉगिंग कैसे करें। तो आज के video सिर्फ इसी टॉपिक बनाया गया है कि ब्लॉगिंग कैसे किया जा सकता है और मैं आपको कुछ रिसोर्सेज के बारे में जानकारी दूंगा कि ब्लॉगिंग कैसे करते हैं, मतलब क्या-क्या ज़रूरत होती है, कौन से रिसोर्सेज हमें जो है ज़रूरत होती है। और ब्लॉगिंग के लिए यदि आपको टॉपिक के बारे में जानकारी चाहिए तो होला मैंने पिछले video में बता दिया है तो ब्लॉग के लिए टॉपिक 2020 के लिए कौन-कौन सा आपका बढ़िया होगा। और आप जो है यहाँ पर नया जो आप आर्टिकल भी जाकर पढ़ सकते हैं, या मेगा हिंदी डॉट कॉम पर लेटेस्ट आर्टिकल है ब्लॉग के लिए बेस्ट टॉपिक कौन सा है यहाँ पर देख सकते हैं, तो आप जाकर वहाँ पर भी अच्छे से जानकारी ले सकते हैं। ठीक है, तो चलिए जानते हैं ब्लॉगिंग कैसे स्टार्ट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ अपने बारे में, मैं थोड़ा बाद में बताऊंगा कि मैंने कैसे ये सब किया है, लेकिन यहाँ पर आपको ब्रीफ में इंफॉर्मेशन दे सकता हूँ कि आपको ब्लॉगिंग यदि करना है तो कौन-कौन से प्लेटफॉर्म आपके लिए अवेलेबल हैं और जहाँ पर आप जो है अच्छे से कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए वर्डप्रेस डॉट कॉम जो है, ये एक बहुत बढ़िया मतलब चीज़ें हैं। यहाँ पर आपको सिर्फ पैसा देना है और बाकी कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको लिखने के लिए सारा कुछ यहाँ पर सेटिंग के जरिए यहाँ पर मिल जाएगा और आपको कहीं भी कुछ भी नहीं करना है। कहने का मतलब ये है कि ना तो आपको domain और ना ही वेब hosting के लिए जो होती है चीज़ें होती है मर्ज करने की, तो आपको यहाँ पर ये सारा कुछ आपको तामझाम नहीं करना है, आपको सब कुछ बना बनाया जो है आपको मिल जाता है। ठीक है, वर्डप्रेस डॉट कॉम पर हम बात कर रहे हैं। ठीक है, इसके बाद दोस्तों यदि आप सब कुछ अपने आप से करना चाहते हैं तो एक वर्डप्रेस ओ आर जी होता है, वर्डप्रेस डॉट कॉम और वर्डप्रेस ओ आर जी, ये दोनों मतलब सेम ही है, थोड़ा सा इसको डिफरेंट किया गया है। जिसको अपने आप सब कुछ करना है वो फ्री में यहाँ पर अपना domain लेकर जो है, यानी कि domain आपको परचेज करना पड़ेगा किसी अलग वेबसाइट से जो domain बेचता है, वहाँ से domain जो है परचेज कर लेना पड़ेगा, यानी खरीद लेना पड़ेगा। और उसके बाद यहाँ से आप जो है सब कुछ सेटिंग स्टेप बाय स्टेप कर सकते हैं। तो यदि आप चाहते हैं कि मैं ये भी बताऊं कि एक domain लेकर कैसे सेटिंग की जाती है सारा ब्लॉग सेटअप, तो वो भी मैं आपको बता सकता हूं। तो नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि हाँ हमें जो है इस पे video चाहिए, तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ बता दूंगा कि कैसे जो है वर्डप्रेस डॉट ओ आर जी पर अपना खुद का वेबसाइट या ब्लॉग बना सकते हैं। ठीक है, ये तो हुई वर्डप्रेस डॉट कॉम की और ये हुई वर्डप्रेस डॉट ओ आर जी की। लेकिन काफ़ी सारे लोग जो है चाहते हैं कि वो पूछते हैं कि ब्लॉगर में ब्लॉग कैसे स्टार्ट करें। जी हाँ, ब्लॉगर एक जो गूगल का प्रोडक्ट है, मैं आपको बता दूं। तो यहाँ पर देखिए मेरा पहले वाला जो अकाउंट भी है यहाँ पर ramji technical से, तो यहाँ पर मैंने ब्लॉगर पे पहले बनाया था। तो हालांकि मुझे इस पर ज़्यादा कुछ मतलब यहाँ पर अथॉरिटी नहीं मिलती है, काफ़ी कुछ जो है गूगल के पास होता है, ज़्यादा आपको यहाँ पर तामझाम नहीं मिलता। हालांकि जिसको शुरुआत करनी है, ज़्यादा मतलब आ, मतलब उसके पास पैसे नहीं है, तो ये ब्लॉगर एक बहुत ही अच्छा है, उसको फ्री में सारा कुछ मिल जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर सारा कुछ। स्पेशली मैं इसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा कि कैसे क्या कुछ करते हैं, सेटिंग कैसे करते हैं, कैसे आपका ब्लॉग रैंक होता है और काफ़ी सारी चीज़ें जो है ब्लॉगर के बारे में मैं आपको बता सकता हूँ। नीचे कमेंट करिएगा जैसा कि आपको जो भी हेल्प चाहिए, ठीक है। तो ये ब्लॉगर जो है गूगल का प्रोडक्ट है और यहाँ से जो है आप फ्री में जो है ब्लॉगिंग बना सकते हैं बिल्कुल आपके गूगल अकाउंट से ही। उसके बाद नेक्स्ट आता है विक्स डॉट कॉम, जो कि जो है यहाँ पर इस पर भी आप ब्लॉग जो है लिख सकते हैं, बना सकते हैं, वेबसाइट ले सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है ट्यूबलर डॉट कॉम, यहाँ पर भी ये ब्लॉगिंग के लिए बहुत ही बढ़िया जो है वेबसाइट है। यहाँ पर भी आप जो है फ्री में जो है बना सकते हैं। यहाँ पर होस्टेड के लिए भी अलग से आपको कुछ नहीं करना है, सारा कुछ यहाँ पर मिल जाता है, सिर्फ आपको पे करना है। तो यहाँ पर मैंने आपको चार से पाँच बता दिए जहाँ प्लेटफॉर्म जहाँ पर ब्लॉगिंग से आप ब्लॉगिंग स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको यदि करना है डोमेन बाय, तो उसके लिए गो डैडी डॉट कॉम है और भी है बिग रॉक डॉट कॉम है। तो बेसिकली मैंने यहाँ से परचेज किया है। मैं यहाँ पर आपको जो है कुछ रेफ़र नहीं कर रहा हूँ, मैं बेसिकली आपको जानकारी के लिए बता रहा हूँ। कोई भी यहाँ पर रेफरल नहीं है कि इस लिंक से जाकर आप जो है परचेज करेंगे तो मुझे कमीशन मिलेगा। हालांकि ये कोई भी पेड वीडियो नहीं है, मैं आपको सिर्फ जानकारी के पर्पज बता रहा हूँ कि यहाँ पर गो डैडी के वेबसाइट से दोस्तों आप जो है डोमेन खरीद सकते हैं, ठीक है। जो कि जैसे कि मेरा मान लीजिए ये आ, मेगा हिंदी है, मेगा हिंदी डॉट कॉम, तो उस तरह से आप भी यहाँ से कुछ भी अपना एक सेपरेट डोमेन नेम जो है यहाँ से आपको खरीदना होगा, ठीक है। चाहे डॉट कॉम खरीदिए, डॉट इन खरीदिए या फिर डॉट इन्फो खरीदिए। उसके बाद नेक्स्ट जो है hosting आती है, तो मैं दोस्तों यहाँ पर रीसेलर क्लब डॉट कॉम का hosting यूज करता हूँ, इंडिया का सर्वर या फिर यूएस का सर्वर जो भी आप चाहें, तो ये सबसे सस्ता है यहाँ पर, इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ जानकारी के लिए, आप इसका यूज कर सकते हैं।
प्रमोशन को रेफर कर रहा हूँ यहाँ।
नहीं तो आप गो डैडी का भी उसका अपना hosting है, आप उसका भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सबसे जो जानने वाली बात यह है कि आपको ब्लॉग स्टार्ट करने के लिए आपको एक डोमेन नेम की जरूरत पड़ेगी, जो कि आप किसी एक डोमेन विक्रेता से खरीद सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए गोडैडी है और भी सारे लोग हैं, वहाँ से भी आप खरीद सकते हैं। उसके बाद आपको एक वेब hosting की जरूरत पड़ेगी, ठीक है, और यहाँ से आप खरीद सकते हैं रीसेलर क्लब से, और गोडैडी भी बेचता है hosting, और वर्डप्रेस से भी आप hosting खरीद सकते हैं, जैसा कि वर्डप्रेस डॉट कॉम है। तो यहाँ पर आपको अलग से वो जो है hosting लेने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर सब कुछ होस्टेड मिल जाता है, आपको सिर्फ पैसे देने की जरूरत पड़ती है। ये सारा कुछ हो गया, क्लियर हो गया। अभी क्या है, अभी हमें जो है कुछ लोग पूछते हैं कि भाई ब्लॉगिंग के लिए इमेज कहाँ से लाते हो, तो इमेज के लिए मैंने यहाँ पर कुछ साइटें लेकर आई हैं, जैसे कि पिक्साबे डॉट कॉम। यहाँ पर आपको ब्लॉगिंग के लिए कई सारे जो है इमेज मिल जाएंगे, यानी कि फ़ोटो मिल जाएंगे आपको ब्लॉगिंग में लगाने के लिए। उसके बाद जो है नेक्स्ट है वो है अनप्लेस डॉट कॉम, यहाँ पर भी आपको ब्लॉगिंग के लिए अलग अलग तरीके के काफ़ी सारे इमेजेस फ्री में अवेलेबल हैं, तो यहाँ से भी आप ले सकते हैं। नेक्स्ट है जो है पिक्सल डॉट कॉम, ये भी गूगल का है प्रोडक्ट है और यहाँ पर भी फ्री में जो है आपको ब्लॉगिंग के लिए इमेजेस या पिक्चर फ़ोटो कहें तो मिल जाती हैं तरह तरह के, जो भी आपका टॉपिक है उससे रिलेटेड। फिर एक नेक्स्ट वेबसाइट है फ्री इमेजेस डॉट कॉम। तो इन सारे के लिंक जो है यदि आप कमेंट करते हैं तो मैं आपको जो है इसमें जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से डायरेक्ट जा सकते हैं ताकि आपको याद रहेगा, और बाकी तो आप थोड़ा भूल सकते हैं, इसलिए मैंने सोचा कि आपको बता दूं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको पूरे मटेरियल जो है ब्लॉगिंग कैसे करते हैं इसके बारे में बताया कि आपको ब्लॉगिंग कैसे करना चाहिए। सबसे पहले आपको डोमेन बुक करना है, जो कि आप किसी भी डोमेन विक्रेता से जो है आप डोमेन खरीद सकते हैं। उसके बाद जो है आपको एक hosting लेनी पड़ेगी, फिर आपको सेटअप करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप फ्री में करना चाहते हैं, शुरुआत करना चाहते हैं तो सीखने के लिए तो आप सीधे ब्लॉगर डॉट कॉम को यूज कर सकते हैं। यहाँ से आप फ्री में जो है सब कुछ कर सकेंगे और फ्री में आपको एक सब डोमेन मिल जाएगा गूगल की तरफ से। जैसे मान लीजिए दोस्तों आपको जो है, मान लीजिए मेरा जो है ramji technical है तो Ramji technical dot blogspot dot com मिलेगा। ऐसे एक सब डोमेन बनाकर वो देता है, क्योंकि हम पैसे नहीं दे रहे हैं तो हमको फ्री में मिल रहा है, तो इसलिए जो है यहाँ पर आपको जो है एक सब डोमेन के जरिए मिल जा जाता है। वैसे भी आपको यदि आप जो है वर्डप्रेस डॉट कॉम पर जाएंगे तो यहाँ भी आपको फ्री में मिल जाएगा, सेम चीज़ है, ramjitechnical dot WordPress dot com मिलेगा, ठीक है। ऐसे ही अदर भी विक्स डॉट कॉम या फिर टुमलर डॉट कॉम सारे में ऐसे ही मिल जाएगा, ठीक है। तो अब बताइए ब्लॉगिंग कैसे करें, आपका जो क्वेश्चन था आपको समझ में आया या फिर कुछ और चीज़ें हैं जो क्लियर करनी है तो आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं कैसे जो है और सारी चीज़ें आपको मैं समझा सकूं, या फिर आप किस टॉपिक पर अदर वीडियो चाहते हैं तो हमें नीचे कमेंट करके बताइए, हम आपकी ज़रूर जो है कमेंट का जवाब देंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।